आप लोग आप अपसपस्ट नहीं बोल रहे हैं नितिश कुमार की जो इस्थिती बनी है उसके लिए दोसी कौन है? खुद स्वैम अपने पैर में उन्होंने कुलहारी मारा है। चल जाते हैं मोधी जी पर सवाले में पूरा इसे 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 बना दे रहे हैं। जब से नितिश कुमार जदियू के अध्यच बने हैं कई खबरे चल रही है और कई बाते हो रही है। उसको लेकर जो प्रमुख बाते जो निकल कराई है वहिया है कि नितिश कुमार क्या एंडिये का हिस्साफ फिर से हो सकते हैं? भाजपा के साथ जा सकते हैं या नहीं? उन तमाम बातों पर बात करेंगा और भी सियासत गल्यारों में. जो भी सवाल जबाब चल रही है उसको लेकर भाजपा के प्रवक्ता हैं प्रेमरें जन पटेल जी. प्रेम जी क्या कहिएगा? देखें, नितिश कुमार को हम लोग तो हटाए नहीं थे. 43 उनके विधायक जीते थे 2000 में. और 74 विधायक भारती जनता पार्टी के. फिर भी हम लोगोंने मुख्यमंत्री बनाने का क किया. जो विहार की जनता जंगल राज से मुक्त हुआ था. और हम लोग तो पूरी तरह से जनता के प्रती जो हैसे संकल्पित है. नितिश जी को फिर से भाजपा में लाने की त्यारी. ने, ने, हम लोग जो हैसे किसी कीमत पर नहीं. हम लोग तो जनता के अनुरूप चलते है. जनता जैसा चाहती है. जो विहार की जनता चाहेगी, उसके अनुरूप हम लोग काम करेंगे. हम लोग का एक ही लच्छा है. 24 में फिर से नरेंदर मोदी जी को प्रधान मंत्री बनाना, उसके लिए 40 की 40 लोग सभास चीटे भारती जनता पार्टी की जोली में मोदी जी फिर आप लोग, फिर आप लोग. लाए थे, लेकिन वही दोनों व्यक्ति ने जो हैसे उनकी पार्टी को तोड़ने का भी तो काम कर रहे थे. लगातार जो हैसे इस लालू यादों से मिल करकर करके नितीश को अपदस्थ करने में, उनकी सरकार को गिराने में, विधायकों क अलग गुठ तयार करके उनको तोड़ने में लगे हुए थे. यही तो उन्हें थे ना, सारी बाते मीडिया में आ गई. ललन सिंग तो बोल रहे हैं कि हमारे खिलाब जो भी खबरे चली है, हम उसको संग्यान मिलेंगे और मानहानी का मतलब दावा करेंगे. मानहानी को मीडिया पर क्यों कर रहा हैं? मीडिया का क्या गलती है? मीडिया को तो जो इसुरोत मिलेगा, जो खबरे मिलेगी, वो मीडिया चलाएगी. करना है तो नेताओं पर करें. हम लोगों ने काए कि ललन सिंग तोड़ने का प्रियास कर रहे थे. कोशिस में लगे हु चुनार भी जो अप्रेसं करते हैं किसी को खबर नहीं होती है वो ऐसे क्रते हैं उनको लगता है कि हमारी पार्टी को तोड़ने का कोई प्रियास करे और नितीश से अलग tunnels को अपधस्थट करने का काम और नितीश से अलगत कि देंडा पार्टी को पदस्ट करने में एक गुट बना करकर करके तीरा चौदा विधायकों का बैठा का उसकी बैठा को ही बजाते उसमें ललन सिथे की नहीं थे यह बातें जो है इससे हो सकती है लेकिन बैठ के हुई है यह सारी बाते तो सामने आ गई तो नम्मा देन दिजे नाम आप लोग कुछ बता दिजे सबको पता है उनको मालूम है क्यों टेजस्वी आदा हो जोना पुछे तो कि टेजस्वी आदा हो इनके हां रात में जा जाकरके कई घंटों तक जो हैसे गुफ्तकू क्यों करता था इंके घर पर जो हैसे किसलिए बि जादिव को सवाप्त करने की और टेजस्वी आदो को मुख्वंत्री बनाने का नितीज कुमार को सवाप्त करकर के यह तो चल रहा था साजीस नितीजी बीच में धर लिए यहीना आप लोग भी आर्चैपी सिंग लगता है कि विधायकों को तोड रहे थे यह उस समय कोई आर्चैपी सिंग और उसमें कोई दम नहीं था आर्सीपी सिंग उस पार्टी के राष्टियत से मंत्री बन गए थे मंत्री बनने की चाहत ललन सिंग रखते थे और ललन सिंग मंत्री नहीं बन सके इसके कारण दोनों में जगड़ा हुआ खुन्नस था आर्सीपी सिंग से कि आप मंत्री हो गए और मैं मंत्री नहीं बना तो उसके उपर कोई ना कोई इस प्रकार का आरोप और प्रमान सावित करकर करके करें जिससे कि उनकी मंत्री मंडल से उनका चला जाए राजसभा में दुबारा नहीं हो और यह काम में सफल हो गया लगा आप लोग आप अपसपस नहीं बोल रहे हैं नितिश जी का आप क्या होग पैर में उन्होंने कुलाडी मारा है आज जो हैसे कभी 117 विधायक हुआ करते थे आज 43 पर आ गये हैं और उसमें से भी अब जो हैसे विधायकों में एक जुटता नहीं है तूटने के लिए तैयार है और वो अभी अभी समात नहीं हुआ है नितिश जी के सरकार को समर्थन अब भारतिय जनता पाटी को देखे भारतिय जनता पाटी की सरकार बने अब लोगों के चाहत लोगों को भरोसा नरेंद्र मोदी के उपर है अब भाजपा का यहां मुख मंत्री बनाएंगे न नितिश जी अगर समर्थन कर देखे हमारी क्या है नरेंद्र मोदी जी को प्रधान मंत्री बनाना फिर से तीसरी बार और इस बार जो है से भूतों न भविस्टी आग तक जो है से कभी नहीं हुआ है जितनी सीटे किसी प उनीस में तेस अज़ार भोट आया भारतिय जनता पार्टी को 330 सीटे और गठबंधर को 330 सीटे इस वार हम लोगों ने लच रखा है 35 कडूर भोट का और 400 के पार सीटे 406 सीट का जो है से बड़ा आकड़ा जो है से राजिव गांदी के समय का है एक दम तूटेगा और मोदी जी इतने popular व्यक्ति हैं दुनिया के सबसे popular व्यक्ति के सकती सब लोगों में है पूरे देश में जन्मानस में गाहां गरीब किसान में, बद्धूर की बखती से जाके पुछें की सासे, सब कराईती है, हाय के सिरे काम कर रहा हैं गरीब को खाना दे रहा है, सब की doing किराने का पैसा दे रहा हैं todavía, तो फिर जो है से कौन बचा एक तरफा होगा चुनाओ मान लिए कि नरेंदर मोधी परधान मंत्री बनेगी है मगर बिहार का बात ना है आप बिहार नितीजी से लेकर चल जाते हैं मोधी जी पे सवाले पूरा इसे इसे जिले के बना दे रहे नितीजी के साथ है या नहीं है जनता का जिनके उपर भरोसा रहेगा उन्हीं लोगों को हम साथ लेगे जिनका जनता का भरोसा तूट गया जनता जिनको जो हैसे माफ नहीं करेगी तो हम क्या कर सकते हैं प्रेम जी बोल दिया है और बीजेपी के प्रवकता हैं और पुरुबिधायक भी रहे हैं तो इस प्रकार इसना कर दिया है कहीं नंता करेगा जसको जनता का समर्थन होगा एदम राजनीति पेची दिगी वालीजी कử सकते हैं कि ये बाक है बाकि आप देखते रहिए बिहार में कुछ भी कभी भी बड़ा हो सकता है इसलिए हम लगतार खबरे पर बने रहते हैं और खबरे लाते रहते हैं फिलाल के लिए अभी के लिए इतना ही कहेंगे कि मेरा नाम रवी कांथुआ और प्रेमर रंजिन पटेल जी थे इन्होंने कई बाते आज में बताएं हैं तो अभी के लिए धन्यवाद